राजस्तान में 18 प्लस वालों के वैक्सिनेशन को लेकर मची खीश्तान के बाद गहलो सरकार ने निशुक सुविदा देनी की गोशना की तो लोगों ने राहत की सास ली इसी बीच राजस्व मंत्री हरीश चौधरी ने वैक्सीन के लिए अपना एक मा का वेतन दिया है साती हरीश चौधरी ने अपील की है कि जिस तरह पीएम नरेंद्र मोधी के आवान पर गैस सिलेंडर की सबसिटी छोड़ दी थी उसी तरह सक्षम लोग टीके का खर्चा खुद वेहन करे उदर जिला प्रमुक और बाडमीर विधायक भी इस मुहीम में जुड़ गए हैं बाडमीर जिला प्रमुक महेंद्र चौधरी ने अपनी एक मा की सैलेरी दी तो बाडमीर विधायक मेवा राम जैन ने एक लाक रुपे देने की घोशना की है